नमस्कार ब्यूटिफुल हमेशा हिंदी चानल में मैं किरिन आपका स्वागत करती हूँ आज मैं आपको बताऊँगी कि सेंदा नमक मुझ पर लगाने से यानि चैरे पर लगाने से आप किस तरह से साफ और निक्री तोचा पास सकते है दोस्तों सेंदा नमक जो होता है हमारी स्कीन की घहराई से सफाई करता है ब्लाक हेड, डेट स्कीन और वाइट को भी हटाता है सेंदा नमक की वज़े से हमारी स्कीन पर बहुत ही अच्छा निक्षा रहा सकता है तो आज मैं आपको तीन घरेलू असान उपाई बताऊंगी सेंदा नमक को इस्तिमाल करने के तो चरिए देखेंगे तो सबसे पहला उपाई है ब्लाक हेड, वाइट हेड और डेट स्कीन सेल के लिए अगर आपको इन सारी परिशानियों में से किसी एक की भी परिशानी है तो ये जो उपाई है आपको करना चाहिए इसके लिए आपको एक चमच सेंधा नमक लेना है और लगग एक चमच निम्बू का रस लेना है ये हमारे स्कीन को बहुत अच्छे से ब्लीच करता है दोस्तों इन दोनों को अच्छे से मिला लीजे और इसकी मदद से अपने चेहरे पर स्क्रब कर लीजे या फिर कुछ मिंटों के लिए इसे लगा कर छोड़ दीजे और जब ये सूप जाए तभी भी आप अपने चेहरे को स्क्रब करते हुए दो सकते है ऐसा आपको हफ़ते में कम से कम दो बार तो करना है ऐसा करने से आपकी स्कीन की गहराई से सफाई हो जाएगी और आपकी स्कीन बहुत ज़्यादा ग्लो करेगी इसके बाद दोस्तों अगर आप अपने स्कीन को सालों साल जवा बनाई रखना चाहते हैं तो ये उपाय आपके लिए बहुत ही अच्छा सावित हो सकता है इसके लिए आपको चाहिए एक चमच हानी, हनी में मौस्चिराइजिंग प्रॉपर्टीज होती है ये हमारी स्कीन को ब्लीच करता है, साथे साथ हमारी स्कीन को जवा बनाई रखने में काफी मददगार है इसके साथ साथ आपको चाहिए एक चमच सेंदा नमग इन दोनों को अच्छे से मिलाकर इसे अपने चेहरे पर लगाकर छोड़ दीजे लगब 15-20 मिन्टों के लिए जब ये पूरी तरह से सुख जाएगा तब थंडे पानी से अपने चेहरे को धो लीजे इस उपाई को हफते में कम से कम दो बार जरूर करिए ऐसा करने से आपके स्कीन पर एक जवा लूग बना रहेगा और आप सालो साल जवा दिखेंगे इसके बाद दोस्तों अगर आपके स्कीन बहुत ज़ादा ड्राइ है और ड्राइनेस की वज़े से आपके स्कीन पर बहुत एक गंदी सी लेयर बन चुकी है और अगर आप उसे साफ करना चाहते हैं तो ये उपाय आपके लिए बहुत ही बढ़िया है इसके लिए आपको चाहिए ऑलीव ओईल, ऑलीव ओईल में बहुत जादा मात्रा में विटामिन E पाये जाता है विटामिन E जो होता है हमारी स्कीन को बहुत ही अच्छे से मेंटेन करके रखता है उसके बाद आपको चाहिए एक चमस सैंदा नमग इन दोनों को अच्छे से मिला कर अपने चेहरे पर स्क्रब कर लीजे और थोड़े मिन्टो के लिए इस फेस क्रब को ऐसे ही रहने दीजे और उसके बाद अपने चेहरे को धोरीजे उसके बाद आप देखेंगे कि आपके स्कीन में एक बहुत अच्छा ग्लो आया है और आपके स्कीन की ड्राइनिस पूरी तरह से खतम हो गई है इस उपाई को हफ़ते में एक से दो बार तो जरूर करिए तो देखा दोस्तों आपने ये थे बहुत असान से उपाई सेंदा नमक के साथ जिससे आपके स्कीन एकदम पॉफेक्ट हो सकती है मैं आशा करती हूँ कि आपको ये वीडियो पसंदा है होगा अगर आपको ये वीडियो पसंदा है तो इस वीडियो को लाइक कर दीजे अगर आप चाहे तो अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर भी कर सकते है कहीं अगर आपको जो पहली बाद देख रहे तो सबसे पहले मेरे चानल के लिए सब्सक्राइब कर दीजे और उसके बाद जो में एक बेल आइकन बटन है उसे भी क्लिक कर दीजे ऐसा करने से आपको मेरे नए नए वीडियो की नोडिफिकेशन मिलती रहेगी मैं आपको मिलूगी और एक ऐसे ही वीडियो के साथ तब तक के लिए धन्यवाद